सब्सक्राइब कीजिए E24 के यूट्यूब चैनल को हर ताज़ा वीडियो की अपडेट के लिए दबाना ना भूलिए बेल आइकन एक बार फिर दिखा विजे और बुलबुल में प्यार आखों ही आखों में बया किये जज़बात सीरियल सामदाम दंड भेद में आज देखने को मिल रहा है बेहधी ड्रोमांटिक नजारा जहां वीजे और बुलबुल एक दूसरे के करीब आते हुए नज़रा रहे हैं भाई दोनों का प्यार किसी बंद कमरे में नहीं बलकि खुले आस्मा में टेरिस पर हो रहा है वीजे जैसे ही बुलबुल को छट पर अकेला पाते हैं तो वो अपने आपको रोक नहीं पाते हैं और दे देते हैं बुलबुल को प्यार की जप्पी विजे और बुलबुल काफी डुमांटिक मूड में नज़रा रहे हैं और तो और दोनों चादर के बीच उलशते भी नज़रा रहे हैं जी हाँ, खुला आस्मान, ये चादर के बीच रुमांस और ये हसीन पल देख कर तो हम यही कहेंगे किस लमहे को खुल कर जी लीजे क्योंकि ऐसे खुशनमा पल बार बार नहीं आते बत अफसोस, दोनों के प्यार भरे लमहों में खलल डालने आगी मंदरा मैडम हाला कि विजे और बुलबुल किसी तरह मंदरा की नज़रों से बच जाते है भई विजे तो खुद को साड़ी में लपेट कर निकल लेते है लेकिन मंदरा बुलबुल से जानना चाहती है कि आखिर बुलबुल चरस पर क्यों आई है वैसे बुलबुल भी कम थोड़ी ना है इतनी आसानी से थोड़ी वो सच बता देंगी आईए विजे से ही जानते हैं आज के इस रुमांटिक सीन के बारे में वो बस इसे थांक्यू कहने आया था लेकिन थांक्यू कहते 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 जब भी वो अकेले होते हैं तो आप जानते हैं कि कैसे चीजें एसकलेट हो जाते हैं किसी और में एक बड़ा ब्यूटफुल सेटप लगाया था विजे, हमेशे की तरहें आज भी आप दोनों के प्यार को नजर लगाने आ जाती हैं मंदिरा क्या कहना चाहेंगे आप? अच्छा जाते जाते ये भी बता दीजे कि आगे क्या होने वाला है शो में? बहुत इंट्रेस्टिंग चल रहा है विजे पागल होनी की आक्टिंग कर रहा है मंदिरा को टराने के लिए और बहुत रिस्पॉंस आरा था विवस का कि मंदिरा इतना कुछ करती जा रही है उसके उपर कुछ खराब नहीं हो रहा उसको उसकी हरकतों का कुछ हिसाब नहीं देना पड़ रहा तो अब विजे ने उसको अल्मूस टॉर्चर करके पागल किया हो है तो ओर्डिंस बहुत ही इंजॉय कर रही है कि मंदिरा के उपर नहले का देला पड़ा तो बहुत इंट्रेस्टिंग आप देखना यह है कि अल्टिमेटली विजे और बुलबुल मिलके कैसे मंदर को अपने घर से फाइनली बाहर निकालते है वेल हम तो यही कहेंगे विजे कि आप और बुलबुल किसी चीज की भी परवा मत कीजिए और अपने इन प्यार भरे लमों को यादगार बनाईए